रविवार को सीताबर्डी पुलिस थाना अंतरगत आने वाले चिल्डरन्स ट्राफिक पार्क के पास तीन आरोपियों ने एक मामुली विवाद को लेकर 24 वर्षय फिर्यादी को गंबीर जखमी करने का मामला सामने आया था जिस पर कारवाई करते हुए सीताबर्डी पुलिस को तेनों आरोपियों को पकड़ने में यश प्राप्त हुआ है मिली जानकारे के मुसार रविवार को 24 वर्षय फिर्यादी राजकुमार जावा ट्रिलियम मौल से अपनी कार से बर्डी होते हुए जारा था जब वो बर्डी थाना अंतरगत आने वाले चिल्रन्स ट्राफिक पार्क के पास सिगनल पर रुका हुआ था तब दो पई या वाहन पर सवार तीन युवक पीछे से आये और जोर जोर से अश्रील गाली गलोच करती हुए हौन बजाने लगी इसका विरोज जब फिर्यादी द्वारा किया गया तो उन्होंने फिर्यादी की गाली रोक कर एक अग्याज शेस्त्र से उसकी पीड और च्छाती पर वार कर उसी जान से मारने का प्रेतन किया इसकी शिकाहत चप फिर्यादी ने सीताबर्डी पुलिस से की तो इस पर कारवाई करते हुए पुलिस ने तीनों आरोपी सागर मसराम, गौरव कहारे और लक्षमन गुन्दिया को गिरफतार करने में यश प्राप्त किया इस संदर में सीताबर्डी पुलिस थाना के वरिष पुलिस नरेक शक अतुल सबनीस ने अधिक जानकारी साजा की उसको नहीं उसको थोका, तो उनोंने उसको गाली गॉलच करना चालो गिए ट्राफिक पार आने के बाद में वह लोग उरुके और वहां पे उनका जगडा चालो हो गया इस जगडे के दोरान वो तीनों लड़कों ने ये कंफलेणनम्न को मारना चालू किया और उसमें से एक लडगे ने चापू जैसे धारदा रत्यार से कंफलेणनम्न के पेट के उपर और पीट के उपर वार तुरंथ वहा ज़े भाग गये कंप्लेनन तिर अपने घर पे फिता जी को बुलाया और बोकाड और्टिरन में अड्मिट हो गया उसके बायान के मताविक हमने 307 के तैट गुना दाखि लिए इसमें हमने CCTV फुटेज चेक हिए लेकिन कोई क्लू नहीं मिल रहा था या काड़ी का नंबर नहीं मिल रहा था ल इंफॉर्मर्स के पास से बहुत अच्छा इंफॉर्मेशन निकाल के गाड़ी का नंबर निकाला और उसके उपर से ये आरोपी तीनों तावे मिली है ये तीनों आरोपीयों को हमने एरेस किया है और आगे की कारवाई चालू है इस कामगेरी को सीता बड़ी पुल स्थाने के एपी आई शेरगिल प्रफुल मान कर प्रशान भोयर और हवलदार कुड़ापी ने अन्जाम दिया क्यामरा पोसन माइकल के साथ दिशहटवार बीस्यन नाकपूर